जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज़्यादा करो, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना छूटे, तुम मजबूत इतना इरादा करो। साथियों, इसी मजबूत इरादे के साथ आपकी एक और मजबूत क्लास। जवाब दीजिए, कमेंट करिए। पहले क्वेश्चन का क्या आंसर होगा? अगर रूट सेवन का मल्टीपल हम करें थ्री से तो कितना आएगा? ऑप्शन आपके सामने है ए बी सी डी, एक बार ट्राई करिए और अगर नहीं आता है तो फिर हम बताएंगे। आइए सबसे पहले कुछ क्वेश्चन दिखाते हैं, उसके बाद फिर इसका कंसेप्ट बताते हैं, ठीक है। वीडियो को अगले कम से कम 10 मिनट आपको देखना है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये कोई रील नहीं है सोशल मीडिया की कि आप ऐसे ऐसे करके देख लोगे, ऐसे ऐसे, भाई नहीं, सीखना है, 10 मिनट देना है। आइए, इसका सही जवाब होगा अंडर रूट इक्कीस, ट्वेंटी वन। कौन सा? ये वाला। कैसे, क्यों, सब बताएंगे। अगला सवाल देख लीजिए। फिर दूसरे में बताइए, अगर आपको लगता है कि बी वाला है तो आप टू बी कमेंट में लिख सकते हैं, अगर ए लगता है तो टू ए। बहुत अच्छा, वेरी गुड। आइए बच्चा पार्टी देखिए, इधर मैं बताता हूं कैसे होता है, क्यों होता है, कब होता है, सब कुछ। आ, इसका आंसर होगा थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड पांच चौका बीस, यानी बारह और बीस, ये बी वाला। देखिए एक्चुअली होता क्या है, आ, इनकी कहानी ये होती है साथी मेरे कि करणीगत असमान होने पर भी उनको आपस में गुणा कर लिया जाता है और जो गुणनखंड होता है उनको अलग और करणीगत को अलग अलग गुणा करते हैं। लेकिन ये करणीगत और गुणनखंड होते क्या हैं, ये कौन से जीव जंतु का नाम है? देखो इधर, जैसे अगर कहीं ऐसे लिखा है अंडर रूट ट्वेंटी थ्री और यहां पर लिखा है फिफ्टीन, ठीक है, तो ये है बाबू आपका करणीगत। क्या है? करणीगत, मतलब मेन करणी यही है आपका, और ये है आपका गुणनखंड। क्या है ये? गुणनखंड, यानी ये इसके साथ गुणा में लगा होता है, ठीक है। और यहां पर एक छोटी सी अगर नंबर है तो वो है इसकी करणी की घात, ठीक है, समझ रहे हो? करणी घात समान होने पर ही अभी हम बात कर रहे हैं। यहां पर दो अक्षर लगा नहीं रहता, छिपा रहता है। अगर तीन लग जाए तो मतलब इसका क्या करना है, घनमूल करना है, ठीक है। ये बिल्कुल अलग चीज है, ये चीज आपको याद रखना, ये बिल्कुल अलग चीज है इससे, ठीक है। ये इससे दूर रहता है, आपको बस इसके करीब लगता है, ये दूर होके भी पास लगता है बस, समझ रहे हो? हम्म तो कहने का मेरा ये मतलब है साथी मेरे कि अगर कहीं ऐसे लिखा है, एफ ए लिखा है, एफ ए, और इसका गुणा एफ ए भी किया गया है एफ ए, तो इसका मतलब है कि ये जो सात है ना, इस सात का गुणा करेंगे किसमें, इस सात का गुणा इस पांच में करोगे, सात पचे पैंतीस, ठीक है। तो ये बाहर का इससे पैंतीस हो जाएगा, ये चौंतीस का दो में गुणा करोगे तो दो चौक आठ, दो तिहाई छह, ये अड़सठ, ये आंसर आएगा। मतलब बात समझ में आई आपको? एक में दाल में काला नहीं करना है, इनको खिचड़ी नहीं करना है एक में, ये अलग अलग रहेंगे। यानी ये आपका अलग गुणा होगा, कौन सा, भैया रुक जा, ये ये इसका गुणा इसमें होगा, पियर का का पियर के में जो घेरा हूँ, ठीक है, रूट के अंदर वाले का अंदर वाले में होगा, ये सिस्टम होता है। आइए इसी आधार पे तीसरा बताइए। बहुत अच्छा, वेरी गुड। देखिए अधिकांश बच्चे इसमें सही कर रहे हैं, बस कुछ है ऐसे हैं जो गड़बड़वा रहे हैं, कोई बात नहीं, ना गड़बड़ाओ, आ जाएगा। देखो इधर का है भैया, इनका सात का गुणा आप इक्कीस में करोगे तो इक्कीस का सात में गुणा कर लीजिए, सात एकम सात, सात दूना चौदह, वन फोर्टी सेवन। और इसमें गुणांक कुछ नहीं है तो आप यहाँ एक मान सकते हो, ठीक है, और ये इधर पाँच है तो पाँच एकम पाँच, यानी one forty seven and five, ये वाला आपका सही है, बी वाला आया समझ में? इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो ये क्या है, ये करणी का गुणा करने का तरीका आप सीख रहे हैं। करणी को इंग्लिश में surds बोलते हैं। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? इनको S U R D S surds बोलते हैं, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, चलिए बढ़िया है, आ रहा समझ में? ठीक है। तो मुझे ये बताओ भाई, एक बात बताओ तुम, क्वेश्चन नंबर फोर या फाइव लिख लो इसको, कुछ भी लिख लो। मुझे ये बताओ कि अगर यहाँ पर ग्यारह लिखा है, यहाँ पर लिखा है ट्वेंटी थ्री, यहाँ पर लिखा है नाइन और यहाँ पर लिखा है थ्री, तो इसका मान क्या होगा? एनीवन कोई भी बताएगा? जरा ट्राई कर लो हटके भाई। चलो आ, पहला ऑप्शन है नाइन्टी नाइन और सिक्सटी नाइन, मतलब सिक्सटी थ्री, नाइन्टी नाइन और फिर वही आ गया क्या? नहीं, सिक्सटी नाइन ले लो। चलो सी वाला है ग्यारह पचपन, डी वाला है, चलो किसका आंसर आएगा भाई, किसका आएगा, अंदर कितना आएगा, कौन सा आएगा? चलो रेडी, बहुत अच्छा है, सिंपल सा है, आसान सा है। हमें रूट के अंदर वाले का रूट के अंदर वाले में करना है, तो तेईस का गुणा अगर तीन में करेंगे साथी मेरे, तो तीन त्रिक का नौ और तीन दूना छः, उनहत्तर आएगा, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन आएगा। और ये ग्यारह का गुणा आप नौ में करोगे तो नाइन्टी नाइन आएगा, यानी नाइन्टी नाइन और सिक्सटी नाइन, नाइन्टी नाइन पहले, सिक्सटी नाइन अंदर में, यानी बी वाला सही है। किसी को इसमें कोई डाउट नहीं ना? पक्का कर लोगे? ठीक है, एक और बताओ, फाइव नंबर, वन पॉइंट फाइव इनका गुणा करना है पच्चीस, और इधर क्या करना है बाबुआ, टू पॉइंट फाइव इनका गुणा करना है पाँच में, इसका मान क्या होगा? पहला ऑप्शन है 125 और इधर 40, ठीक है। दूसरा का ऑप्शन है देखो आप पंद्रह पचे पचहत्तर, हासिल आया कितना, सात, यही तो होता है कि नहीं? अरे ऐसे गुणा कर लो, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस का पाँच हासिल आया बारह, और पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दस पैंतीस दो सैंतीस, और दो अंक पर हो जाएगा दशमलव थ्री पॉइंट सेवन फाइव, और अंडर रूट आपका ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस। हाँ बढ़िया। और सी वाला थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और ये सौ, और डी वाला आपका वही हो गया थ्री पॉइंट से थ्री सेवन फाइव एक सौ पच्चीस। है ना आसान? बताइए आप, फिर इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए करणी का गुणा में। ये समान घात वाले का मैंने बताया है, असमान घात होने पर कैसे करते हैं इसके बारे में बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक चीज और इंपॉर्टेंट ये है कि अगर दोनों में नंबर ऐसे समान है ऐसे, ठीक है, तो इनका जो फाइनल आंसर होता है वो वही गिनती होती है जो रूट के अंदर होती है, याद रखना, ठीक है। ये जैसे रूट तीन है और रूट तीन है तो इनका फाइनल आंसर नौ होता है। कैसे होता है देखो, एक्चुअली अगर इनका गुणा करेंगे हम तो रूट नौ आएगा और नौ का वर्गमूल क्या आएगा प्लस माइनस तीन, इसीलिए, ओ सॉरी एक मिनट यार रुके रहो, इनका आपस में गुणा करेंगे तो नौ आएगा, हाँ सही है। ये यहाँ पर भी सॉरी ये भी ये भी क्या रहेगा तीन रहेगा, यानी जो रूट के अंदर रहता है वही यहाँ आंसर आता है, ठीक है, कोई बदलाव नहीं होता है। जैसे इनका आप गुणा करोगे तो नौ आएगा, नौ का वर्गमूल करोगे तो प्लस माइनस तीन आएगा। बात समझ में आई ना? तो ये सब ओझाई करने से अच्छा डायरेक्ट वैसे आंसर भी लिख सकते हो, ठीक है। तो याद रखना, अगर कहीं किसी भी नंबर का ऐसे गुणा हो रहा है जो ब्रैकेट में सेम है, सेम नंबर, तो इनका आंसर यही नंबर आएगा, बशर्ते यहाँ घात देख लेना समान रहना चाहिए। अगर कुछ नहीं है तो ठीक है, दो माना जाता है, अगर यहाँ तीन है तो फिर यहाँ भी तीन, क्यों नहीं, फिर कहानी अलग हो जाएगी। क्यों अलग हो जाएगी इसके बारे में बात करेंगे अगले वीडियो में, क्योंकि ये घनमूल वाली बात हो गई। देखो वर्गमूल में दो दो का जोड़ा बनता है, एक चीज यहाँ समझ लो, अब बहुत ही कंफ्यूजन वाला बात क्रिएट हो गया। चलो अगर यहाँ तीन तीन लगा है छोटा छोटा ना, घात तीन है, तो फिर ऐसा नहीं हो सकता, फिर उसकी कहानी थोड़ी सी अलग हो जाएगी। आ, देखो जैसे अगर भाई ये थर्टी सेवन है और ये थर्टी सेवन है, अगर यहाँ ऊपर कुछ नहीं लगा तो दो मानते हैं कि ये वर्गमूल का चिन्ह है, लेकिन अगर मान लो खुदा न खास्ता मैंने दो लगा दिया तो क्या है, वर्गमूल का चिन्ह है, तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं सैंतीस गुणा सैंतीस, और फिर इसमें दो दो का बन जाता है जोड़ा और एक जोड़ा बाहर निकल जाता है, इसलिए सैंतीस आंसर हो जाता है। लेकिन अगर तीन घात लगी है और ये दुइये बार है तो फिर ये लिखना बिल्कुल भी सही नहीं, समझ में आया? फिर वो घनमूल वाली कहानी हो जाती है, उसके बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे। आप कमेंट करके बताइएगा अगर इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट में नेक्स्ट पार्ट लिख के कमेंट करना, ठीक है। कमेंट जरूर करना सभी, नेक्स्ट पार्ट, अगला पार्ट कब आएगा, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you. बहुत लेट हो रहा है, काफी लेट हो रहा है, ये तो दो सप्ताह क्लास बंद थी, मैंने सोचा रिकॉर्ड कर देते हैं। देखो एक चौदह हो रहा है और ये लाइव नहीं है, रियल में रिकॉर्डेड है। लेकिन याद रखना, अगर ज़िंदगी में सीखना है तो रिकॉर्डेड लाइव से कोई फर्क नहीं पड़ता है। कोई डाउट है कमेंट करिए, नीचे हमारे नंबर चल रहे हैं, इंक्वायरी करिए, पढ़िए, सीखिए। सीखने के लिए कहते हैं ना, गधा से भी सीखा जा सकता है। ऐसा नहीं है कि हम सुबह बार लाइव पढ़ाएंगे तब सीखोगे। सीखने वाले कहीं से भी सीख लेते हैं, शमशान घाट जाते हैं वहाँ से भी सीख के आ जाते हैं कुछ ना कुछ, समझ रहे हो? तो ठीक है, thank you.